आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो पहले तो दोस्तों बताना चाहता हूं कि CRIME AFFAIRS को सब्सक्राइब करें। आज मैं आपको एक ऐसी कहानी बताऊंगा, रूह कांप जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। सबसे पहले दो दिन पहले मैंने सलमान पाए की बात की थी, सलमान पाए की बात, तो उनको जरूर देखें आप। साथ ही साथ कोर्सेस को लेकर बच्चों को प्रॉब्लम हो रही, बस दोस्तों आज और कल भर बस रुक जाइए, ठीक है ना, सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो देखो यार, दिल्ली एक काफ़ी कंजेस्टेड सिटी है, बैंगलोर भी काफ़ी कंजेस्टेड सिटी है, तो मुश्किलात बहुत ज़्यादा हैं। अब अगर हम बात करते हैं ट्रैवलिंग की, तो ट्रैवलिंग में बहुत अच्छा खासा वक्त जाता है। देखिए पैसे की बात नहीं है, वक्त की बात है, वक्त ही पैसा है, है ना। अगर दो दिन आपका वेस्ट हो रहा है लखनऊ से चेन्नई जाने में, तो बेस्ट यही है कि आप दो घंटे में पहुंचे फ्लाइट से। क्यों? क्योंकि वक्त यानी कि जो दो दिन में काम आपका जाएगा उससे दस गुना ज्यादा पैसा आप बना लेंगे उसी टाइम पीरियड में, ठीक है। तो ये हम कभी-कभी सोचते नहीं, समझते नहीं है, और ये हमारे एनालिसिस में रहता नहीं है। तो अब जैसे जैसे मेट्रो सिटीज बढ़ते जा रहे हैं, दिल्ली, बेंगलुरु, मुंबई, वैसे वैसे प्रॉब्लम्स बढ़ते जा रहे हैं, स्पेशली कंजेशन। दो हज़ार तीन चार में एक ऐसा हम लोगों को ड्रीम दिखाया जाता था कि आगे 20 साल आने वाली दुनिया कैसी हो जाएगी, तो कारें उड़ेंगी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, ठीक है। टेक्नोलॉजिकली एडवांस हुआ है, बट वैसा नहीं जैसा हम लोग ने 2004 में सोचा था। लेकिन दोस्तों कारें उड़ने का सपना पूरा होने जा रहा है। भारत की पहली airtaxi, जिसको मिडनाइट बोलेंगे, वो लॉन्च होने जा रही है। दिल्ली से गुरुग्राम तक का सफर काफी वक्त लगता है। मैं मेट्रो से गया था तो डेढ़ घंटे लग गए थे मुझे, डेढ़ घंटे तो वो द्वारका पहुंच तक, पहुंचने तक, उसके बाद फिर आपको और आगे जाना गुड़गांव तो, तो और ही मतलब मान के चलिए दो ढाई घंटे गए आपके, ठीक है। खैर मैं तो गाजियाबाद से गया था तो और ज्यादा वक्त लग गया था, तो एक डेढ़ घंटे आपके गए, दो घंटे मान के चलिए। और फिर धूप, मेट्रो में जाना, टिकट लेना, ये और 2026 में यह प्रॉब्लम खत्म होने वाली है, क्योंकि airtaxi आ जाएगी। ये सात मिनट में सफर तय हो जाएगा आपका। हाँ हाँ, जेबें ढीली करनी पड़ेगी आपको। अभी लगभग अगर आप एक ऊबर बुक करते हैं तो हजार से सोलह सौ रुपए दिखाता है, लेकिन ये वाला सफर आपको बत्तीस सौ रुपए में करना होगा, यानी कि दो गुना। अब बड़ी बात यह है कि ये कब आएगी? ये आएगी 2026 में, 2026 में भारत को पहली airtaxi मिलने वाली है। किससे भारत खरीदेगा?
आर्चर एविएशन से। अब भारत का कहने का मतलब भारत सरकार नहीं खरीदेगी, भारत की इंटर ग्लोब ऑर्गेनाइजेशन खरीदेगी, 100 airtaxi खरीदेगी और 2026 में ये चला देंगे। अब इंटर ग्लोब इंडिगो है ना, इंडिगो उसी की कंपनी, उसकी पेरेंट कंपनी इंटर ग्लोब। तो इंडिगो भाई धूम मचा रही है, सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट जो शेयरिंग है वो इंडिगो की है। अगर हम पूरे एविएशन मार्केट की बात करें, अभी जो कमर्शियल एयरलाइंस उड़ रही हैं उसमें इंडिगो जो है वो लीडिंग प्लेयर है और अब वो airtaxi में भी लीडिंग प्लेयर बनने वाला है। VTOL vertical take off technology पे ये काम करेगा, vertical take off and landing. इसमें क्या होता है, टोटल तो 12 रोटर्स यानी कि 6 आगे 6 पीछे लगे हुए हैं। वर्टिकल टेक ऑफ लैंडिंग का मतलब ये होता है कि ये टेक ऑफ भी वर्टिकल करेगा, लैंडिंग भी हेलीकॉप्टर की तरह, ठीक है। ये दौड़ेगा नहीं, रनवे की जरूरत नहीं है इसको, छोटी सी जगह पे भी ये लैंड कर सकता है और उठ सकता है। तो आराम से ये जाएगा और डिग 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 करके नीचे आएगा, फिर ऐसे डिग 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 करके ऊपर जाएगा, ठीक है। तो हेलीकॉप्टर की तरह। साथ ही साथ ये बैटरी पे चलेगा, तो इसमें जो इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन है वो भी नहीं होगा। 6 बैटरी पैक्स लगे होंगे, जब फुल चार्ज है तो ये 150 किलोमीटर तक चल जाएगी और ये 150 किलोमीटर तक जा सकता है, ठीक है। 4 पैसेंजर्स इसमें बैठ सकते हैं एक बार में, ठीक है ना। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो आइडिया है, आपको बता दूं कि अभी airtaxi, अभी अजीब बात है कि इंडिया पहला मार्केट है, अबू धाबी में भी इन्होंने जो ये आर्चर एविएशन है, अबू धाबी में भी इन्होंने ये डील साइन कर ली है। तो आगे आने वाले 2-3 सालों में आप उड़ते हुए देखेंगे कारों को। तो air taxi will become a reality. Startup शुरू कर दो बेटा, भारत में अगर पैसा वैसा है, फंडिंग ले सकते हो ले लो, इतना पैसा कमाओगे, इतना पैसा कमाओगे कि क्या बताएं। तो आर्चर एविएशन की बात करें तो कैलिफोर्निया में इनका ऑफिस है, ठीक है ना। और 2010 जून 2021 को इन्होंने लॉस एंजलिस में एक इवेंट में दिखाया था कि ये देखो ऐसा, अभी अमेरिका में भी लॉन्च नहीं हुआ, अभी ट्रायल्स चल रहे हैं। भाई आपको सबसे बड़ी बात, अमेरिका के जो एविएशन अथॉरिटी है भाई, जो कि बहुत ही एफ ए ए, जो कि बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट रहती है, और यही एफ ए ए देखिए पूरी दुनिया को कौन डोमिनेट करता है, एक है बोइंग, ठीक है, दूसरा है यूरोप। तो आपका एफ ए ए, बोइंग मतलब एफ ए ए अमेरिका, इसी की इन्हीं की एयरक्राफ्ट, नहीं तो एयरबस आपको मिलेगा जो कि यूरोप का यूरोपियन एविएशन एजेंसी का है। तो ये दोनों ही जो हैं पूरी दुनिया के एयरलाइंस के पैरामीटर को सेट करते हैं। चाइना ने अपना एयरक्राफ्ट निकाला था, चला ही नहीं क्योंकि एफ ए ए ने बोला कि ये तो गड़बड़ है। पूरी दुनिया इन्हीं दोनों से ही मार्केट प्लेयर पूरी दुनिया में यही दोनों हैं।
भाई बॉम्बार्डियर आया, कनाडा का एयरक्राफ्ट, एक्सेप्ट नहीं किया दोनों ने, खत्म हो गया। कोई नए प्लेयर कोई आने ही नहीं देते हैं। भारत में आप एयरक्राफ्ट बनाते थोड़ी ना, आप तो खरीदते हो, या तो अमेरिका से बोइंग खरीदोगे या तो आप यूरोप से खरीदोगे, यही दो आपके पास चारे हैं, चारा है, और तो कोई है नहीं। तो जो एफ ए ए बोल दिया, क्लियरेंस दे दिया, तो सब बढ़िया है। अब इन ये लॉबिंग करते हैं भाई, लॉबिंग मतलब क्या होता है, इतना पैसा ये डोमिनेट करते हैं ना मार्केट को अमेरिका में, तो ये अपने हिसाब से रूल बदल सकते हैं, अपने हिसाब से कानून बनाते हैं ये, ठीक है। अभी काफी बोइंग जो 787 है उसमें काफी दिक्कतें पैदा हुई थी, आ, सवाल उठे थे। एक विसल ब्लोअर ने तो ये भी बोला था कि वो मिड एयर में दो टुकड़ों में फट सकता है, है ना। बट क्योंकि ये लॉबिंग करते हैं, इनके पास बहुत पैसा है। खैर मतलब ये है एक रियलिटी है, तो रियलिटी चेक मैंने आपको दिया। बट आप ये मान के चलिए कि अभी ये अमेरिका में भी नहीं आई है। पहला, पहली जो सर्विस है भी अगले साल जो है वो न्यूयॉर्क में शुरू करेंगे, और अभी चेक्स चल रहे हैं, क्योंकि देखिए यहां पे लोगों का सवाल है ना, तो बहुत सारे चेक्स क्लियर होने चाहिए, ठीक है। तो बहुत सारी टेस्ट फ्लाइट्स अभी चल रही है और उसका भी और एक साल लग जाएगा। उसके बाद ये न्यूयॉर्क में उतारेंगे। और भारत सबसे बड़ा मार्केट है, भारत को वन बिलियन डॉलर आठ हजार करोड़ में बेच दी सौ टैक्सी, एक टैक्सी की कीमत वन बिलियन डॉलर के करीब है, समझ रहे हैं। तो तब इन्होंने पहली बार एक इवेंट में एकदम टोनी स्टार्क की तरह 2021 में इन्होंने बताया था कि भाई देखो इस तरीके से हम अपनी टैक्सी, Airtaxi जो है वो चलाएंगे। और आपको बता दूं कि इसको जो, इसको फाउंड 2018 में ब्रेड एडॉक ने किया था, जो कि एआई में बहुत बड़ा नाम है, ठीक है। पहले भी बहुत सारे मशीन से ऑलरेडी बना चुके हैं, ठीक है। उसके बाद इन्होंने आर एन डी की और फिर इन्होंने ये जो जबरदस्त प्रोडक्ट है वो निकाला, और आज ये पूरी दुनिया में जो है वो धूम मचा रहा है। मार्च 2023 की बात करें तो आर्चर और अमेरिका ने भी एक डील साइन की है, ठीक है। और यही बोला है कि मतलब अमेरिका में तो प्रॉब्लम है ही है, है ना। अमेरिका में ट्रेन नहीं चलती है, अमेरिका में ट्रेन बहुत महंगी चलती है, बहुत महंगी है, बहुत महंगी। तो अमेरिका में या तो कार से सफर करोगे या प्लेन से सफर करोगे। रेलवे, जो भारत में रेलवे दुनिया का सबसे सस्ता रेलवे है, बाकी अगर हर जगह जाओ ना तो रेलवे बहुत महंगा है, ठीक है। तो वहां पे ये ज्यादातर प्रेफरेंस एरोप्लेन्स को ही दी जाती है, नहीं तो जो गाड़ियां हैं उनको दी जाती है, ठीक है ना। तो अब Airtaxi आएगी तो डेफिनेटली ये बहुत बढ़िया, क्योंकि 250 किलोमीटर तक इसकी लिमिट जो है वो बढ़ाई जा सकती है। तो 250 किलोमीटर बहुत हो गया, आप समझ सकते हो। तो पैसे दो, जेबें ढीली करनी पड़ेंगी, पैसा तो ज्यादा लगेगा, बट हाँ दिल्ली से Gurgaon will become a reality, air taxi आ जाएगी। साथ ही साथ बैंगलोर, मुंबई में भी ये लोग अपनी टैक्सी लॉन्च करने की तैयारी में हैं, तो देखेंगे। लेकिन 2030 तक, 2030 मान के चलिए कि आपको बहुत सारे शहरों में Airtaxi मिल जाएंगी। कुछ रहे पढ़ते रहे। This is Siddhant Agnihotri signing off. Channel crime affairs को जरूर सब्सक्राइब करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। Thank you so much.